घर और किचन के काम को आसान करने के लिए आज लेकर आए हैं कुछ कमाल का kitchen tips. दोस्तों पूरा वीडियो देखिएगा और वीडियो ज़रा सा भी हेल्पफुल लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो फर्स्ट आइडिया यहाँ पे है चावल के पानी को लेकर। देखिए जब भी हम लोग चावल बनाने के लिए चावल को धोते हैं तो पानी को फेंक देते हैं। पहला जो पानी होता है दोस्तों, इसमें काफ़ी प्रोटीन पाया जाता है, तो इस चावल के पानी को फेंकिए नहीं। इसका आज बहुत ही कमाल का hacks बताने वाले हैं। देखिए ये जो हमारा पानी है, इस पानी को प्लांट में हाँ अपन घर में, अपने घर में जो प्लांट रोपे हुए हैं तो उस प्लांट में डाल सकते हैं। प्लांट हमारा हरा भरा रहता है एकदम से और एकदम ग्रोथ बहुत ही अच्छा से करता है और कीड़े मकोड़े भी नहीं लगता है। इसका एक और ख़ास टिप्स बताने वाले हैं कि यहाँ पे थोड़ा सा हम ये चावल वाला पानी ले लिए हैं एक कटोरी में और इसमें थोड़ा सा हम वाइट कॉलगेट मिला रहे हैं दोस्तों। इससे हम बना रहे हैं एक पैक जो हम अपने फेस पे अप्लाई करेंगे। ये पैक हम अपने फेस के लिए बना रहे हैं। तो देखिए इसे अच्छे से मिला लेना है कोलगेट को पानी में, ये मिल गया है। और यहाँ पे कॉटन को लेके, और यहाँ पे दोस्तों आप लोग सोच रहे होंगे कि हाथों पे क्यों बता रही है, तो हाथ पे हम बता रहे हैं, फेस में भी कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता है। फेस पे भी लगा के आप लोगों को हम बताते, लेकिन थोड़ी सी प्रॉब्लम आ गई है कि हमारे घर लाइन नहीं, लाइन कटा हुआ है। इस लाइन लाइट कटने की वजह से हम यहाँ पे मोबाइल के लाइट से ही सिर्फ वीडियो बना रहे हैं दोस्तों। तो देखिए इस तरीके से हमें लगा लेना है ये पैक को। और जितनी भी धूप में जाते हैं तो देखे होंगे कि मुंह पे ना, चेहरे पे टैनिंग वगैरह और ये सब छाइयाँ ये सब हो जाते हैं, काला काला दिखने लगता है। तो इस तरीके से लगा लेना है और पाँच मिनट के लिए छोड़ दीजिए। इसको नॉर्मल पानी से धो दीजिए पाँच मिनट के बाद, तो एकदम से चेहरे पे ग्लो करने लगेगा, जितने भी टैनिंग वगैरह सब हट जाएंगे। और ख़ास टिप्स है दोस्तों ये कि पिंपल्स वगैरह में बहुत ही ये चावल का पानी काम करता है, पिंपल्स न को नहीं निकलने देता है। और देखिए यहाँ पे हम धो लिए हैं। धोने के बाद अगर एलोवेरा जेल है तो इसे लेकर और अच्छे से मालिश कर लीजिए तो काफ़ी अच्छा से एकदम शाइनिंग ग्लो चेहरा देने लगता है। आइडिया यूजफुल लगा हो तो लाइक कीजिएगा दोस्तों। नेक्स्ट आइडिया देख लेते हैं। नेक्स्ट टिप्स है यहाँ पे हरी मिर्च को काटने को लेकर। जब भी हमें सब्जी काट बनाने के लिए हरी मिर्च को काटना होता है तो क्या होता है दोस्तों कि हरी मिर्च काटने से ना किन्हीं किन्हीं के हाथों में ना बहुत ही, जैसा कि कहते ना है कि जो होता है चमड़ा वो नाजुक जैसा होता है, तो एकदम से जलन देने लगता है। तो यहाँ पे एक काम करना है कि जलन जब दे रहा है तो ले लीजिए कच्चा दूध और कच्चा दूध को इस तरीके से हाथों पे लगा के पाँच मिनट छोड़ दीजिए और छोड़ने के बाद फिर से धो दीजिए नॉर्मल पानी से, तो पूरा जलन ख़त्म हो जाता है। आइडिया यूज़फुल लगा हो तो लाइक कीजिएगा। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट टिप्स। नेक्स्ट आइडिया है दोस्तों, यहाँ पे हमारे घर में इस तरीके का डब्बा होता है, डब्बे का ढक्कन जो होता है या कंटेनर का ढक्कन हो, तो इस तरीके से हमें ले लेना है और इससे हम बनाएंगे एक बहुत ही बढ़िया सा घर के लिए ऑर्गेनाइजर। तो देखिए यहाँ पे हम बना रहे हैं रबड़ बैंड की मदद से। इस तरीके से हमें रबड़ को लगाते जाना है, सिर्फ कुछ नहीं करना है, सिर्फ यहाँ पे पाँच दस रबड़ को हमें लगा देना है बढ़िया से। ये देखिए तो इस प्रकार से हम रबड़ को यहाँ पे सेट कर दिए हैं। तो ये दोस्तों मेरा हो गया है बनकर रेडी। एक दो रबड़ और हम लगा दे रहे हैं, थोड़ा सा घन्ना टाइप का। ये हमारा बन गया है दोस्तों। और इसे बनने के बाद इसे हम कहाँ यूज़ करने वाले हैं, किस चीज़ में, देखिए ये थोड़ा सा ये जो रबड़ था ये हार्ड था, इसे हम निकाल दिए हैं। और लीजिए ये मेरा बनकर हो गया है रेडी। इसे हम यूज़ करने वाले हैं अपने साबुन को रखने के लिए। देखिए इस तरीके का जो हमारे घर साबुदानी हम रखते हैं तो इससे पानी नहीं निकल पाता है और नीचे के साइड हमारा साबुन गल जाता है। तो जब भी नहा धो रहे हैं, कपड़ा धुल रहे हैं, तो ये जो हम बनाए हैं ऑर्गेनाइजर, इस पर साबुन को रखिएगा तो जितना भी पानी अगर लगा होगा तो पानी नीचे गल जाएगा, गिर जाएगा और हमारा साबुन सूख जाएगा। और पानी डब्बा में भर जाए तो पानी को निकाल दीजिए, ढार दीजिए। तो कैसा लगा दोस्तों आइडिया, यूज़फुल लगा हो तो लाइक कीजिएगा। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट टिप्स। नेक्स्ट आइडिया है दोस्तों किचन के टॉवेल को लेकर। देखे होंगे कि तेल के शीशी वगैरह अगर हम लोग किचन के टॉवेल में पोंछ देते हैं तो चिपचिपा सा हो जाता है। तो इसे ऐसे ही नॉर्मल पानी से या सरफ साबुन से इसको धुलिएगा तो नहीं इसका चिपचिपापन जाता है। तो यहाँ पे एक काम करिएगा, गर्म पानी चूल्हे पर बैठा दीजिए गैस पे और इस तरीके से गर्म पानी में डिटर्जेंट को डाल के और इसको उल्टा उलटते पलटते हुए इसको थोड़ा सा गर्म पानी में ही अच्छे से उबाल आने तक इसको खौला लेना है कपड़े को। ये देखिए इस तरीके से हमें खौला लेना है, थोड़ा सा पानी में उबाल आने लगे तो उसके बाद उतार देना है, तो सारा चिपचिपापन ख़त्म हो जाता है। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट आइडिया देख लेते हैं। नेक्स्ट टिप्स है यहाँ पे इस तरीके से परवल को छीलने को लेकर। देखिए हमारे घर में अगर एक चाकू है और एक चाकू की मदद से हम ढेरों सारे परवल छीलने के लिए बैठे हैं खरोंचने के लिए, तो काफ़ी टाइम लगता है। तो यहाँ पे दोस्तों देखिए अगर हमारे घर में एक ही चाकू है तो दवाई का रेपर ले लीजिए, जैसे कि और कोई भी परवल को खरोंचना चाहते हैं तो इस तरीके से दवाई के रेपर से भी काफ़ी अच्छा परवल खरोंच जाता है। देखिए कितना अच्छा से खरोंच जा रहा है। अगर हमारे घर में एक चाकू है तो ये काम आसान कर देगा एकदम दवाई का रेपर। और भी यहाँ पे परवल को इस तरीके से खरोंच सकते हैं। और काफ़ी अच्छा टिप्स है दोस्तों, बहुत ही अच्छा लगा हमें ये टिप्स। तो लाइक कीजिएगा, वीडियो पसंद आया हो तो। नेक्स्ट आइडिया देख लेते हैं दोस्तों। नेक्स्ट आइडिया है कपड़े को लेकर। जैसा कि आधे घंटे के लिए हम लोग कपड़ा जब पहनते हैं तो देखे होंगे कि बैक्टीरिया वगैरह और पसीने की बैड स्मेल कपड़े में हो घुस जाते हैं, तो अस्कत सा बढ़ता है कि आधे घंटे के लिए पहने हैं तो क्या धुलना छोड़ दो, ऐसे ही रख देते हैं। तो यहाँ पे एक काम कर लीजिएगा कि यहाँ पे ले लीजिएगा बेकिंग सोडा और थोड़ा सा ले लेना है टेलकम पाउडर और पूरे कपड़े में छिड़क दीजिए और पाँच मिनट के लिए इसे छोड़ देना है। पाँच मिनट छोड़ने के बाद यहाँ पे एक हम कोई भी पुराना जुराब लेंगे, सॉक्स लेंगे और इस तरीके से हाथों में पहन लीजिए और पहनने के बाद इसे अच्छे से क्या करना है कि पूरे कपड़े को झिटक लेना है और मिला के और सारे जो बेकिंग सोडा और हम जो पाउडर मिलाए हैं इसे झाड़ लेना है। देखिएगा जितना भी बैड स्मेल है, जितना भी बैक्टीरिया वगैरह सारे एकदम ख़त्म हो जाएंगे, बैड स्मेल भी ख़त्म हो जाएगा। तो कैसा लगा दोस्तों आज का आइडिया, यूजफुल लगा हो तो लाइक।
तो दोस्तों आज का टिप्स एंड ट्रिक कैसा लगा, जरा सा भी यूजफुल लगा हो, काम का लगा हो वीडियो, तो वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, अपने दोस्तों रिश्तेदारों में शेयर कर दीजिएगा, शेयर करके सपोर्ट कीजिएगा और न्यू तो सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।